नमस्ते फ्रेंड्स। घर की क्लीनिंग करना एक बहुत बड़ा टास्क होता है कि हम अपने घर को आ, कैसे आ, क्लीन करें जो हमेशा साफ़ रहे। तो कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं लेके आई हूँ और कुछ पॉइंट में चीज़ों को मैं शेयर करूँगी कि आप अपने घर की जो क्लीनिंग होता है वो आ, कैसे करें और ये जो है मैं मंथली क्लीनिंग की जो है आइडिया शेयर करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं और वीडियो को देखते हैं। हम सब जो है इस जो पोछा आप देख रहे हैं अभी, इससे हम बस पोछा लगाते हैं, लेकिन कुछ ऐसी आइडिया जो मैं शेयर करूँगी जो आपका जो घर है वो अच्छे से जो है कोना कोना जो है वो साफ़ हो जाएगा। तो इस जो पोछे से जो है हम ग्रिल जो है घर के जो भी ग्रिल होते हैं हम मंथली में एक बार इसको ज़रूर क्लीन कर सकते हैं। और क्योंकि ग्रिल जो ऊपर होता है जो रोशनदान होते हैं तो उसको क्लीन करने के लिए हम इस पोछे का जो है उपयोग कर सकते हैं। और बहुत अच्छी तरह से जो है ये डस्टिंग या कह सकते हैं या विंडो क्लीनिंग जो है आपका आसानी से ये कर देगा। जितने भी ये विंडो हैं जो ऊपर रहते हैं वो आसानी से ये जो है इससे आप क्लीन कर सकते हैं और सारी क्लीनिंग जो है बहुत आसानी से हो जाएगी। ना किसी के मदद के भी हम ये अपने काम जो है आसानी से कर पाएँगे और बिना सीढ़ी वगैरह के, क्योंकि जो पोछा है वो काफ़ी लंबा होता है इसका हैंडल और आसानी से हम जितने भी ऊपर के जो विंडो है उसको हम आसानी से क्लीन कर सकते हैं। तो ये आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और तो इस तरह से देखिए मैंने अपने जितने भी रोशनदान यहाँ पे है सारे मैंने क्लीन कर दिए। और इससे सिर्फ रोशनदान भी, रोशनदान ही नहीं और और भी इससे आप क्लीन कर सकते हैं। जैसे हमारा एसी का जो पाइप होता है इसको क्लीन कर सकते हैं। और जो इस तरह के जो ओपन सेल्फ होते हैं जो ऊपर में होते हैं उसको भी आप इससे क्लीन कर सकते हैं, बहुत आसानी से हो जाएगा। और इस तरह के जो एसी के जो पाइप होते हैं उस पर भी काफ़ी डस्ट हो जाता है, तो आप उससे भी इसको गीला करके या आपको कोई सर्फ डाल करके जो पोछे में आप इस तरह से आप उसको क्लीन करिएगा तो आसानी से जो है ये सारे डस्ट जो है वो निकल जाएंगे और आपका जो है ये अच्छी तरह से क्लीनिंग हो जाएगी। तो बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इस आइडिया को ज़रूर अपनाइए और अपने घर को साफ़ करिए।
दूसरा है ये विंडो जो है उसके बाद फिर छोटा जो है कोई कपड़ा लेकर के आप अपने जो विंडो है जो घर की जो विंडो जो नीचे लगी होती है, आप उसको मंथ मंथ में एक बार इसको अच्छी तरह से क्लीन करिएगा। चाहे इसमें शैम्पू डाल लीजिए या हल्का सा सर्फ डाल लीजिए तो जो भी जो इस पर डस्ट है वो आसानी से निकल जाएँगे। और देख सकते हैं कि कितने जो है डस्ट इस पे पड़े हुए हैं और अभी थोड़े ही देर में जो है ये सारी जो है क्लीनिंग हमारी हो जाएगी। तो ये और ये नहीं कि हाँ एक ही दिन में हम सारे रूम की क्लीनिंग करें या सारे घर की क्लीनिंग करें। आप वन बाय वन करके आप इसको कर सकते हैं। जैसे एक रूम हुआ, फिर उसके बाद दो दिन बाद फिर एक रूम हुआ, फिर दो दिन बाद एक रूम हुआ। इस तरह से है हम अपने सारे रूम को जो है क्लीनिंग कर सकते हैं और अच्छी तरह से जो है हमारा ये विंडो वगैरह जो है साफ़ हो जाएगा। और जो भी ये दरवाजे हैं उस पर भी हल्का सा हाथ लगाना है और वाइप करना है। इससे देखिएगा कि जो आपकी विंडो है या जो फाटक वगैरह हैं वो अच्छी तरह से चमक जाएँगे और आपका जो ये है अच्छी तरह से क्लीन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि अच्छी तरह से सारी क्लीनिंग हो गई है और मैं इस शीशे को जो है कॉलिन से साफ़ करती हूँ। बट जब मैं मंथली क्लीनिंग इस तरह से करती हूँ तो मैं उसी कपड़े से जो है शीशा को भी एक गीला वाइप मारती हूँ और फिर उसको मैं क्लीन करती हूँ। दूसरा आइडिया ये है कि स्विच बोर्ड की क्लीनिंग हम आ, आ, नहीं कर पाते हैं, इसे हम नज़र नज़रअंदाज ही कर देते हैं। तो लेकिन जिससे आप विंडो वगैरह क्लीन किए हैं उसी कपड़े से हल्का सा गीला करके आप अपने जो स्विच है, स्विच बोर्ड है, आप उसको अच्छी तरह से क्लीनिंग कर सकते हैं और आपका जो स्विच है हमेशा चमकता रहेगा। तो घर में जितने भी स्विचेस हैं आप उसको क्लीन कर सकते हैं, चाहे वो जो भी तार वगैरह लगा है उसको निकाल करके और जो आपका जो स्विच बोर्ड है सारे रूम के क्लीन हो जाएँगे। उसके बाद जो है बेड की क्लीनिंग, बेड जो है बेड की क्लीनिंग हम कर सकते हैं और पानी चेंज करते रहना है, ये नहीं कि हाँ उसी पानी से हम बार बार क्लीनिंग करें। तो पानी चेंज करके फिर हल्का सा शैम्पू डाल के हम अपने बेड की भी क्लीनिंग कर सकते हैं। और क्योंकि बेड पे बहुत डस्ट बैठते हैं, अगर एक दिन डस्टिंग ना हो और तो काफ़ी डस्ट उस पर बैठ जाते हैं। जब ज़्यादा डस्ट बैठ जाए तो इस तरह का जो है आइडिया आप अपने बेड की क्लीनिंग के लिए कर सकते हैं और आपका बेड जो है हमेशा नीट एंड क्लीन रहेगा। और उसी समय जो आपका ड्रेसिंग टेबल है, जो ड्रेसिंग टेबल को भी उसी पानी से या उसी जो शैम्पू की पानी है उसी कपड़े से आप फिर इसको बाहरी बाहरी, बाहर बाहर का जो पोर्शन है आप अच्छी तरह से क्लीन कर देंगे तो आपका जो है ये अभी क्लीन हो जाएगा। तो मैं मंथली ये क्लीनिंग करती हूँ और आपने मेरे वीडियोज़ वगैरह में देखा भी होगा कि मेरी जो बेड है या ड्रेसिंग टेबल है हमेशा चमकते रहते हैं। तो यही कारण है और मैं इसी तरह से मंथ में एक बार इसको ज़रूर करती हूँ और क्योंकि जो कोने कोने के जो डस्ट होते हैं ना वो डस्टिंग से नहीं निकलते हैं बिना गीला किए। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। उसके बाद जो है उसी से हमारी जो टीवी यूनिट है आ, हम आ, पानी चेंज करके फिर हम अपनी टीवी यूनिट को गीला कपड़ा करके पोंछ सकते हैं। हालांकि इसको भी मैं कॉलिन से ही साफ़ करती हूँ, लेकिन हर चीज़ कॉलिन को वो डेली डेली के लिए है और मंथली क्लीनिंग के लिए आप इस तरह से कर सकते हैं। आपका जो भी माइका वगैरह है अच्छे से क्लीन हो जाएगा और हम टीवी यूनिट भी क्लीनिंग हो जाएगी। तो इस तरह से देखिएगा कि आपका जो है ये रूम की क्लीनिंग बहुत अच्छी तरह से हो जाएगी और एक बार में एक रूम क्लीन करिए और अपने रूम में जो है एक इंडोर प्लांट ज़रूर रखिए, जैसे मनी प्लांट हो गया, स्नेक प्लांट हो गया और रबर प्लांट हो गया, एवरीथिंग जो आपके पास अवेलेबल हो आप उसको रख सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने रूम की क्लीनिंग कर सकते हैं और देख सकते हैं कि रूम की अच्छी क्लीनिंग हो गई है। और साथ में फ़ोटो वगैरह की भी जो है हमेशा जब भी चादर बदलें आप अपने फ़ोटो की क्लीनिंग कर सकते हैं चार पाँच दिन में एक बार। तो इस तरह से जो है आप अपने घर की मंथली क्लीनिंग कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी तरह से ये क्लीनिंग हो जाएगी और आपका घर हमेशा साफ़ और सुथरा दिखाई देगा। तो आशा करती हूँ कि ये जो है मंथली क्लीनिंग जो टिप्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं पसंद आए होंगे। पसंद आए होंगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ और बेल आइकन ऑल पे क्लिक करिए, क्योंकि इस तरह के कंटेंट जो होते हैं मेरे चैनल पे हमेशा आते रहते हैं। और तो इस तरह से जो है आ, मैंने सारी जो अपनी मंथली क्लीनिंग का जो है पूरे घर की साफ़ सफाई करती हूँ और बस आ, एक दिन में एक रूम की ही मैं करती हूँ और इस तरह से आप भी करिए। फिर दो दिन बाद छोड़ के एक रूम, फिर दो रूम छोड़ के एक, एक दिन, इस तरह से आप कर सकते हैं। तो चलिए फिर मैं आपको अपने अगले वीडियो में मिलती हूँ और तब तक के लिए bye bye and take care. जय हिंद, जय भारत।